motu aur patlu एक बहुत ही अद्भुत और मनोरंजक कहानी के हीरे के साथ जुड़े हुए थे। यह कहानी है मोटू और पतलू के एक सफर की, जिसमें वे एक जादुई पत्थर के पीछे भागते हैं। एक दिन फुड़क नगर में बारिश हो रही थी। मोटू और पतलू अपने घर में बैठे थे और बारिश की बूंदों का मजा ले रहे थे। तभी एक छोटी सी लड़की ने उन्हें बुलाया। लड़की, मोटू, पतलू, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? मोटू, हाँ बेटा, हम तुम्हारी कैसे मदद कर सकते हैं? लड़की, मेरा घर बहुत दूर है और मुझे रास्ते में एक जंगल से गुजरना होगा। मैं डर गई हूँ क्योंकि जंगल में रात को जादुई प्राणियों का वास होता है। पतलू, बेटा, हम तुम्हारे साथ चलेंगे। हम तुम्हें सुरक्षित तक पहुंचाएंगे। मोटू, पतलू और लड़की ने जंगल की ओर रवाना हो गए। जंगल में चलते हुए वे एक चमकते हुए पत्थर के पास पहुंचते हैं। वह पत्थर बहुत ही खूबसूरत और चमकदार था। लड़की, यह चमकता हुआ पत्थर बहुत ही अद्भुत और रहस्यमय है। मोटू, हाँ, यह सच में बहुत ही अजीब है। पतलू, यह जादुई है क्या? लड़की, हाँ, यह एक जादुई पत्थर है। इसके पास एक मानव को किसी भी चीज को बना सकते हैं। मोटू और पतलू बहुत ही चौंक जाते हैं। उन्हें यह सोचकर भी विश्वास नहीं होता कि ऐसा कैसे हो सकता है। मोटू, क्या यह सच है? लड़की, हाँ, इस पत्थर के पास एक प्राणी है जिसे इसकी जरूरत है। वह हमें उस प्राणी के पास ले जाएगा और फिर हमें इस पत्थर की जरूरत होगी। मोटू और पतलू को इसके बारे में जानकर खुशी होती है और वे लड़की के साथ उस प्राणी के पास चले जाते हैं। जब वे वहां पहुंचते हैं तो वहां एक भयंकर दिनोसौर था। पतलू, यह कैसा भयंकर प्राणी है? लड़की, यह दिनोसौर बहुत खतरनाक है। हमें उसके पास जाना होगा और उसे इस पत्थर की जरूरत है। मोटू और पतलू को लड़की की बात समझ में आती है और वे धीरे-धीरे दिनोसौर के पास जाते हैं। लड़की उस पत्थर को उस प्राणी के सामने रखती है। दिनोसौर ने पत्थर को देखते हुए खुशी से झूमना शुरू किया और उसको अपने मुंह में ले लिया। जैसे ही वह पत्थर को छांटता है, वह उसी चीज को बन जाता है जो उसने सोची होती है। दिनोसौर, धन्यवाद लड़की, यह जादुई पत्थर मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। मोटू, पतलू और लड़की बहुत खुश होते हैं कि उन्होंने इस प्राणी की मदद की है। उन्होंने अपने कार्यक्रम के समापन के लिए उस जगह से लौटने का निर्णय किया।
इस प्रकार motu और patlu ने जादुई पत्थर को खोजने के बाद अपने सफर का समापन किया और उनकी यात्रा का अंत हो गया। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि मेहनत और साहस से हम किसी भी मुश्किल का सामना कर सकते हैं और अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.